हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ऑनलाइनस्टडी यूट्यूब चैनल में। दोस्तों मैं अनंत कुमार यहाँ पे दोस्तों बात करेंगे CTET December 2021 का एडमिट कार्ड इशू कर दिया गया। और दोस्तों इसमें जो है पब्लिक नोटिस आई है, तो उस नोटिस को हम लोग सबसे पहले चेक करेंगे। आप देख सकते हैं official website पे हम लोग आए हुए हैं और यहाँ पे दोस्तों आप पब्लिक नोटिस देख सकते हैं। तो सबसे पहले नोटिस देखते हैं और इस नोटिस में क्या-क्या बातें आपको ध्यान देनी है, और अगर आपका एडमिट कार्ड नहीं शो रहा है, शो हो रहा है तो आपका एडमिट कार्ड कब शो होगा, इसके बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम लोग पब्लिक नोटिस पे क्लिक करते हैं। नोटिस पे क्लिक करने के बाद डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद नोटिस को खोल लेंगे। खोलने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका एग्ज़ाम जो है कि दो शिफ्ट में कराया जाएगा। तो पहला जो कि दोस्तों आपका 16 दिसंबर से लगभग 31 दिसंबर तक कराया जाएगा और उसके बाद दोस्तों प-, उसके बाद आपका एग्ज़ाम क्या होगा, फर्स्ट से 13 जनवरी के बीच में होगा, यानी अगले साल होगा 2022 में। तो दो फेज में दोस्तों ये एग्ज़ाम कंडक्ट होगा। तो जिन लोगों का 16 से 31 दिसंबर के बीच में एग्ज़ाम है उनका एग्जामिनेशन सिटी और एग्जामिनेशन सेंटर वगैरह कि किस डिस्ट्रिक्ट में आपका हो-, होगा और किस डेट को होगा, ये सारा जानकारी आपको मिल जाएगा। अभी फ़िलहाल इनके लिए एडमिट कार्ड जो है कि दो फेज़ में जारी किए जाएंगे। एक फेज़ में उनको एग्ज़ाम सिटी और डेट और वेन्यू दिखाया जाएगा और दूसरे फेज़ में दो दिन पहले जो है कि दोस्तों आपका एडमिट कार्ड इशू कर दिया जाएगा, जिसके आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों ये जो सेकेंड फेज़ में जिनका एडमिट कार्ड आने वाला है उनको अभी कोई भी जानकारी नहीं दी जाएगी। आप अपना जानकारी या अपना जो कि एडमिट कार्ड किस शहर में आपका सेंटर है और किस डेट को है, ये आप जानकारी अभी तक फ़िलहाल नहीं ले सकते, क्योंकि वहाँ पे द invalid application number वगैरह या Date of birth लिख करके आ रहा है, उसको भी मैं आपको दिखा दूंगा। अब बात करते हैं दोस्तों आपका फाइनल एडमिट कार्ड कब आएगा, तो दो दिन पहले आएगा। और जो सेकेंड फेज़ में है दोस्तों उनका जो है कि अभी कोई भी जानकारी शो नहीं हो रहा है, इसको आप ध्यान से देख लीजिएगा। और दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं जिन लोगों का अभी तक एडमिट कार्ड या एग्जामिनेशन सिटी या कुछ भी जो है कि नहीं शो हो रहा है, तो वो कुछ लोगों पे मैसेज गया होगा कि आपका फ़ोटो कुछ ब्लर है या जो भी है, कोई दिक्कत है आपके फ़ोटो में, तो उसको दोस्तों आप तेरह बारह दो हज़ार इक्कीस तक आप उसको सही कर सकते हैं। आप मेल कर सकते हैं, इतनी जितने सारे नंबर दिए हैं उस पर आप अपना विजिट कर सकते हैं और अपनी जो जानकारी है उसको शेयर कर सकते हैं और अपना फ़ोटो अपलोड सही से कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों ये सभी जानकारी होगी। अब आपको दिखा देते हैं कि मान लीजिए कोई एडमिट कार्ड डाउनलोड कर रहे हैं और क्या लिख रहा है, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, तो चलिए देख लेते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे फिल किया था और Date of birth जो था उसको हमने यहाँ पे फिल किया था। अब देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे मैंने एप्लीकेशन नंबर हटा रखा क्योंकि सिक्योरिटी रीज़न के कारण मैं इस एप्लीकेशन नंबर को हटा रखा हूँ। यहाँ पे मैंने एप्लीकेशन नंबर भी सही सही डाला था और यहाँ पे कैपच भी आप देख सकते हैं मैंने सही सही डाला था। और जैसे ही मैंने सबमिट पे क्लिक किया यहाँ पे लिख रहा है इनवैलिड एप्लीकेशन और नो नंबर और Date of birth. यहाँ यहाँ पे लिख रहा है कि आपका एप्लीकेशन नंबर या Date of birth गलत है, तो इससे आप घबराइए मत, क्योंकि ये एग्ज़ाम जो है कि आपकी सेकेंड फेज़ में होगा, जो कि एक जनवरी से तेरह जनवरी के बीच में होगा। इसलिए आपकी अभी कोई जानकारी यहाँ पे शो नहीं कर रही है। इसकी जानकारी दोस्तों अभी बताया नहीं गया कि कब दिया जाएगा। इसको आप रेगुलर website पे चेक करते रहिए। इकतीस के बाद आप चेक कर सकते हैं, क्योंकि इकतीस के बाद या इकतीस से पहले ये आपके दिखाए जाएंगे। तो और जिन लोगों का दोस्तों फर्स्ट फेज में एग्जाम है उनका एग्जामिनेशन सिटी शो कर रहा है और डेट बैन भी शो कर रहा है। तो इस तरह का दोस्तों आप घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। जिनका एडमिट कार्ड शो नहीं हो रहा है उनका भी एडमिट कार्ड शो हो जाएगा, लेकिन आपको वेट करना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा वीडियो इसको जरूर लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप जिससे जा करके आप डायरेक्ट Download कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में नए वीडियो के साथ। तब तक वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।